So hello guys, कैसे हो, आप से भाई हो, आप लोग अच्छे हूंगे Guys, आज की सुड़िम आपको WhatsApp के एक प्रॉब्लम के सल्यूशन के बारे में बताने वाला हूँ दोस्तों काफी सारे लोगों ने कॉमेंट किया था कि जब वो WhatsApp पे कोई भी स्टेटस लगाते हैं और guys, उनका स्टेटस काफी सारे लोग देख लेते हैं, लेकिन उनके पास जो counting view सो होता है, वो जीरो सो होता है उनको पता ही नहीं चलता कि किस-किस ने उनका WhatsApp स्टेटस देखा है, इस वीडियों guys, मैं आपको इस problem का solution बताने वाला हूँ कि कैसे आप इसको ठीक कर सकते हूँ, कैसे आप इसको fix कर सकते हूँ, ठीक है क्योंकि guys, काफी टाइम ऐसा होता है कि जब हम WhatsApp पे कोई भी स्टेटस लगाते हैं और guys, हमारे स्टेटस को काफी सारे लोग देख लेते हैं, लेकिन guys, जो view counting होता है, वो जीरो सो होता है और guys, हमें पता ही नहीं चलता है, कि हमारा WhatsApp किस-किस बंदे ने देखा है, ठीक है तो वीडियो आज का काफी ज़्यादा interesting है, काफी ज़्यादा important है, तो मैं आपसे request करूँगा कि वीडियो को पूरा ज़रू देखेगा और guys, comment box में आप comment करके ये ज़रू पताना कि आप किस company का phone यूज करते हूँ जिससे दोस्तो मुझे ये पता चलेगा कि जो मेरे viewers हैं, वो किस company का phone सबसे ज़्यादा यूज करते हैं जिससे उस phone से later मैं आपको ज़्यादा ज़्यादा वीडियो देपाँ, ठीक है दोस्तो वीडियो अगर पसंद आये तो like, share, comment, channel को subscribe ज़रू किज़ेगा अब चले वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो आप हम सबसे पहले अपने WhatsApp में एक status लगाते हैं simply यहाँ पर WhatsApp कोपिन करते हैं और एक status लगा लेते हैं, ठीक है तो दोस्तो आप यहाँ पर देख सकते हो हमने status लगा दिया, ठीक है अब हम इस वाले WhatsApp को ओपिन करते हैं और status को देखते हैं दोस्तो यहाँ पर हमने status देख लिया, ठीक है अब गईज हम view counting को ओपिन करते हैं दोस्तो आप यहाँ पर देख सकते हो zero score है, ठीक है यानि guys हमें पता ही नहीं चला कि हमारे whatsapp status को किस ने देखा है ठीक है दोस्तों आपको इसको ठीक करने के लिए आपको अपने whatsapp में एक setting करना होगा ठीक है तो अब हम इसको delete कर देते हैं तो दोस्तों finally हमारा जो status है वो delete हो चुक है ठीक है इसके बाद guys आपको privacy को open करना है आप दोस्तों आपको यहाँ पे एक option में लगा rate receipt कर ठीक है आपको इसको enable कर देना है क्योंकि guys काफी साई लोगों कि whatsapp में यह जो setting है यह जो option है यह disable होता है off होता है जिसकी वज़े से guys जब भी वो whatsapp पे कोई भी status लगाते है और कोई भी उनका whatsapp status देख लेता है लेकिन उनको पता नहीं चलता है कि किस किस ने उनका whatsapp status देखा है ठीक है अब हम फिर से whatsapp status लगाते है तो दोस्तों यहाँ पे हमने whatsapp status लगा दिया ठीक है अब हम दूसरा वाला फोन लेते हैं और फिर से status को देख लेते हैं ठीक है तो गईज यहाँ पर हमने status देख लिया है ठीक है अब हम counting view को open करते हैं दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो सो हो रहे हैं अम इतने WhatsApp status देख लिया है ठीक है इस तरह आप इस problem को fix कर सकते हो ठीक कर सकते हो सिर्फ आपको अपने WhatsApp में एक setting on करना है जिसका नाम है read receipt ठीक है इस setting को आपको on कर ले रहे है क्योंकि काफी साई लोगों की WhatsApp में यह जो setting होता है यह off होता है जिसकी वज़े से counting view सोर नहीं होता है दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like कर दो यार चैनल पर नए चैनल को subscribe करो क्योंकि मैं ऐसे ही नए-ने knowledgeful वीडियो बनाता रहता हूँ ठीक है वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद